जिस तरीके से भावेश हम इन पांच सीटों की बात कर रहे हैं और स्कोर हमारा चार एक का है। एक आजमगढ़ जो कि samajwadi party का गढ़ है, एक बार फिर samajwadi party इस गढ़ को जीत लेगी। ये क्या बता रहा है स्कोर? यूपी किस तरीके से आने वाले वक्त में वोट करेगा?
देखिए मेरे ख्याल से भाजपा को बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है नहीं पूर्वांचल में। फिर भी एक एक सीटों की हम लोग बात करें, जो आजमगढ़ की सीट है उसमें बहुत बड़े अंतर से Akhilesh Yadav 2019 में चुनाव जीते थे, लेकिन बाई इलेक्शन में कुछ ऐसा हुआ कि निरहुआ जीत गए। लेकिन उस सीट को पर्टिकुलरली आप देखेंगे तो वहाँ पर यादव और मुस्लिम का जो कम्बिनेशन बनता है वो एक विनिंग कम्बिनेशन बनता है samajwadi party के लिए। बाकी अदर सीट पर जाएंगे तो पूर्वांचल के देखेंगे जहाँ जैसे वहाँ पर एक निषाद वोट है, उसके बाद राजभर वोट है, उसके बाद कुर्मी वोट है और ब्राह्मण वोट है। ये चार बहुत ही एक विनिंग कॉम्बिनेशन बनता है bjp के लिए। इसलिए आप देखेंगे पिछले पाँच साल में bjp ने राजभर जी को लेके आया, उसके बाद निषाद वोटों पे उनका बहुत एक अच्छा फोकस है, इसलिए संजय निषाद को अपने साथ लगातार जोड़ के रखे हुए हैं। तो ये सब कॉम्बिनेशन bjp के लिए एक विनिंग फैक्टर बन रहा है। पिछले तीन चार चुनावों में आपने देखा होगा पूर्वांचल में bjp बहुत अच्छा परफॉर्म कर, कर रही थी, लेकिन 2022 में आप असेंबली को यदि आप ठीक से गौर करेंगे तो देखेंगे तो राजभर वोट की वजह से bjp को कुछ जगह पे अच्छा खासा नुकसान हुआ, जिसमें एक आ, आ, जो मतलब तीन चार पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप ठीक से एनालिसिस करेंगे तो देखें तीन चार पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है जिसमें एक ये भी आता है, आजमगढ़ आता है, उसमें bjp के लिए बहुत मुश्किल हुई थी। उन्हीं सब चीज़ों को टैकल करने के लिए bjp ने वहां पे लगातार छोटे छोटे दलों को जोड़ने की कोशिश किया है। और एक जो सोशल इक्वेशन को है, बाकी मोदी जी का फैक्टर है जो हालांकि कैंडिडेट बहुत ज़्यादा मैटर करता नहीं इन सब चीज़ों में, लेकिन फिर भी जो कैंडिडेट bjp के लिए होगा वो आजमगढ़ में इनको
नहीं, मेरा सवाल ये, फर्ज कीजिए यहां से Akhilesh Yadav ही खड़े होते हैं, हम लोग अभी क्योंकि सीट तो डिक्लेयर हुई नहीं, लेकिन आजमगढ़ से वो चुनाव लड़ सकते हैं, इसकी चर्चाएं जरूर शुरू हो गई हैं। तो जब उन्नीस का इलेक्शन हुआ तो सीट आजमगढ़ की Akhilesh Yadav निकाल ले गए थे। बाई इलेक्शन में बसपा को बहुत वोट मिला, उसकी वजह से वहां पर भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट जीत गया था। बसपा इस बार अलग लड़ रही है, दो हज़ार उन्नीस में वो अलायंस में थी, गठबंधन में थी सपा के साथ। इस बार क्या अपसेट हो सकता है आजमगढ़ की सीट पर कोई हर्षवर्धन जी? अभी आपको सर्वे में नहीं दिख रहा है, लेकिन
नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता।
देखिए मैं
और और
फिर भी
एक चीज जोड़ दूं,
देखिए एक, एक लाइन की बात है कि इस लोकसभा की जो सीटें हैं वो कहां हैं? आजमगढ़ की सभी दस सीटें samajwadi party जीतती है। वहां अगर कोई, जिसको कहते हैं ना कि मिस एडवेंचर हो जाए तब तो बात अलग है, वरना samajwadi party का ये बहुत मजबूत किला, और मैं तो कहूंगा उत्तर प्रदेश में आज की तारीख में सबसे मजबूत किला आजमगढ़ ही है samajwadi party के लिए।
देखिए, इसमें एक बात मैं बोलूंगा कि देखिए बड़ा कॉम्बिनेशन बड़ा सिंपल है।
देखिए मैं।
1996 से यादव कैंडिडेट वहां पे जीतता आया है। अगर हम देखेंगे तीन लाख मुस्लिम, तीन लाख यादव, बड़े सिंपल है। लेकिन वहां दलित वोटर्स की संख्या भी काफी है, इसलिए बीएसपी वाला फैक्टर जो है वहां पे काम करता है।
काम करें। अब मैं अगली पांच सीट पर बढ़वा, पूर्वांचल की पहली पांच में स्कोर फोर वन bjp के पक्ष में।